दोस्तों नमस्कार, एक बड़ा है खुबसूरत शब्द है दर्या दिली, यह शब्द आपदा और विपदा के इस घड़ी में जिस शक्स पर पूरी तरह फिट बैठता है, वो दर्या दिल सोनु सून है, यह बात हम ऐसे ही नहीं कह रहे हैं। अब सोनु सूत का दिल से धन्यवाद करती हुई, जरा इस महिला को सुनी हैं। मैं तरपती हुए तरपती रहती थी अपने बच्चे के लिए, अपने लाल के लिए, मैं उसको अपने सामने देख रहे हूँ। दोस्तों आप बड़े बड़े अख़वार न्यूस चैनल पर संभव है कि सोनु सूत की खबरें कम ही देख पाते होंगे। लेकिन सोशल मीडिया पर इस समय कोई स्टार है, कोई गरीबों, मजदूरों और मजबूरों जरूरत मंदों का मसीहा बन कर उभरा है। तो वो है सोनु सूद। यकिन मानिये बाते हम सरकारों की भारी भारकम दावों और वादों की तरह नहीं कर रहे हैं। हमारा मार्ध्यम तो वो मजदूर और वो मजबूर है जो हमें एश्वाराम की जिन्दगी देकर इस लॉकडाउन में खुद दरबदर की ठोकर खाने को लाचार हो गया है। अब आप ही बताईए कैसे ना वो 177 लड़कियां और उनके घरवाले हिरदय से धन्यवाद दें, दुआएं दें सोनु सूत को, जिन्हें सोनु ने एरना कुलम से उडिसा एरलिफ्ट किया, जो कारे सरकारों को करना चाहिए था, उसे सोनु ने कर दिखाया। जहां देश की सरकारे निरंतर टीवी पर बड़े बड़े दावे और वादे करती नजर आ रही हैं, जहां बड़े बड़े दिगज घराने घरों में दुबके दिखाई देते हैं, जहां माया नगरी मुंबई और फिल्मों में अपनी कई पीडियां खपा देने वाले परि जिसका सरोकार उस मजबूर से भी है, उस बेबस और लाचार से भी है, इतना ही नहीं, उस शक्स से भी है, जो छुटियां मनाने गया तो खुशियों से था, लेकिन इस कोरोना, डाइन और लॉकडाउन के चकर में फस गया, जी, ठीक समझ रहे हैं आप, सोनु सूद, एक सा अधारन सा दिखने वाला दो आखों, दो पैर और दो हाथ वाला असाधारन इनसान, जो हमारे आपके जैसा ही है, जी हाँ, यकीनन, उन मजबूर और मजबूर जैसा ही है, और उन लोगों जैसा भी है, जिन के लिए हिंदुस्तान सिर्फ शोरत और धन दौलत कमाने का सिर् किस घड़ी में और सोनु सूद क्यों नहीं क्यों नहीं और सोनु सूद।